आइए देखते हैं आज का महत्वपूर्ण वास्तु विषय एक्सपर्ट सत्येंद्र गौतम जी के साथ।
आप सभी का मेरे चैनल Satendra Vaastu में हार्दिक अभिनंदन। एक ऐसा चैनल जिसमें वास्तु से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियाँ वैदिक और वैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर बहुत ही सरल भाषा में लेकिन तर्कों के आधार पर दी जाती है। आज हम बात करेंगे ऐसे दो कंपोनेंट्स घर के आइटम्स के बारे में जो घर के चार corners में भूलकर भी नहीं होना चाहिए। अगर आपके घर में नॉर्थ स्ट्रेट यानी कि सीधा है तो आपके घर में जो चार corners आपको मिलते हैं वो मिलते हैं नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व, साउथ ईस्ट, दक्षिण पूर्व अग्नि, साउथ वेस्ट, दक्षिण पश्चिम नैऋत्य, नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम वायव्य। ये चार कॉर्नर हमें घर में मिलते हैं और इन चार corners में दो ऐसे कंपोनेंट जो भूलकर भी घर में नहीं होने चाहिए। इनसे घर में बहुत बड़ा vastu dosh उत्पन्न होता है। वो कौन से दो कंपोनेंट्स हैं, कैसे vastu dosh उससे उत्पन्न होता है और उसके क्या नकारात्मक प्रभाव हैं, इसको हम वैदिक सिद्धांतों और सिविल इंजीनियरिंग नॉर्म्स के आधार पर समझेंगे। पहला कंपोनेंट जो इन चार corners पे नहीं होना चाहिए वो है घर का मेन एंट्रेंस या मुख्य द्वार। यानी कि मुख्य द्वार आपके नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट आपका 45 डिग्री पे होता है। साउथ ईस्ट में, साउथ ईस्ट 135 यानी 135 डिग्री पर जो आपके घर में आता है वो है साउथ ईस्ट अग्नि। साउथ वेस्ट 225 डिग्री पर होता है और नॉर्थ वेस्ट 315 डिग्री पर। तो इन चार corners, इन चार दिशाओं में मुख्य द्वार नहीं होना चाहिए। अगर हम सिविल इंजीनियरिंग प्रिंसिपल्स के अनुसार इनको देखें तो जब भी मुख्य द्वार corners में आते हैं तो इससे बिल्डिंग इनस्टेबल होती है, बिल्डिंग की स्ट्रेंथ कम होती है। उसका अर्थ यह है कि अगर भूकंप आता है, अर्थक्वेक आने की स्थिति में, या आप अपने घर में ऊपर नए फ्लोर का निर्माण करते हैं, तो उन घरों में जिनमें मुख्य द्वार corners में होते हैं उनमें बहुत बड़ा नुकसान होने का खतरा हमेशा बना रहता है, क्योंकि corners पे अगर हम मुख्य द्वार देते हैं तो इससे मुख्य द्वार के माध्यम से जो घर की स्टेबिलिटी है वो काफी कम हो जाती है।
तो ये कारण है सिविल इंजीनियरिंग प्रिंसिपल्स के अनुसार। और इसके अलावा जब भी हम corners में मुख्य द्वार देते हैं तो इससे जो घर के अंदर का स्पेस या जो एरिया है उसको हम सही तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं और काफ़ी कुछ एरिया वेस्ट चला जाता है। यानी कि जब हम डिज़ाइन करते हैं, नक्शा बनाते हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा हमें समस्याएं आती हैं अगर हम मुख्य द्वार कॉर्नर से देते हैं। और अगर हम वैदिक सिद्धांतों के आधार पर देखें तो हमारा एक वास्तु ग्रंथ है बृहत संहिता, उसके अनुसार अगर आपके घर का मुख्य द्वार नॉर्थ ईस्ट में है तो इससे बहुत बड़ा आपके घर में खतरा बना रहता है आग के माध्यम से। बहुत बड़ी हानि आपको देखने को मिलेगी आग के द्वारा। आग से संबंधित कुछ भी दुर्घटना हो सकती है या अन्य कोई इस तरह की इंसिडेंट हो सकती है कि आपको बहुत बड़ा उससे हानि देखने को मिले। और अगर हम साउथ ईस्ट की बात करें तो अगर यहाँ पे मुख्य द्वार है तो यहाँ पे जो घर में बच्चे यानी कि जो लड़के होते हैं उनकी संख्या ऐसे घरों में कम होती है और जो लड़के होते भी हैं बच्चे उनको अपने जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानियां आती रहती हैं। और अगर मुख्य द्वार साउथ वेस्ट दिशा में है तो ऐसे घरों में खर्चों से बहुत ज़्यादा खर्चे होते हैं इनकम से के माध्यम से अगर हम देखें तो, यानी कि इनकम कम है, खर्चे बहुत ज़्यादा हैं, हमेशा आर्थिक तंगी बनी रहती है और घर के लोग बहुत ज़्यादा मुकदमेबाजी में भी उलझे रहते हैं। और अगर मुख्य द्वार नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में है तो ऐसे घरों में देखा गया है कि बहुत ज़्यादा बीमारियां, दुर्घटनाएं ऐसे घरों में बहुत होती हैं और घर के लोग बहुत बड़ी परेशानियों से हमेशा जूझते रहते हैं। तो ये वैदिक सिद्धांत के अनुसार है कि चार corners में से अगर मुख्य द्वार हैं तो उनके क्या-क्या नकारात्मक प्रभाव हैं। तो पहला कंपोनेंट जो चार corners में नहीं होना चाहिए वो है मुख्य द्वार। अब हम दूसरे कंपोनेंट की बात करते हैं। इन चार corners पे north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट, इनमें टॉयलेट भी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। टॉयलेट अगर नॉर्थ ईस्ट में है तो इससे घर की सुख शांति पूरी तरह से नष्ट हो जाती है, उन्नति हो ही नहीं पाती है घर के लोगों की। और अगर टॉयलेट साउथ ईस्ट दिशा में है तो ऐसे घरों में बहुत ज्यादा धन की हानि होती है, दुर्घटनाएं बहुत होती हैं घर में। और अगर टॉयलेट साउथ वेस्ट दिशा में है तो घर के लोग हमेशा अपने जीवन में अस्थिरता महसूस करते हैं, जीवन में सेटल नहीं हो पाते हैं, हमेशा संघर्ष का जीवन व्यतीत करते हैं। और अगर टॉयलेट नॉर्थ वेस्ट दिशा में है तो ऐसे घरों में देखा गया है कि मानसिक असंतुलन, डिप्रेशन की समस्या घर के लोगों को होने लगती है और समाज से बहुत ज्यादा विरोध का भी उनको सामना करना पड़ता है।
तो ये दूसरा कंपोनेंट है टॉयलेट, जो चार corners में नहीं होना चाहिए। तो घर के ये दो कंपोनेंट्स, मुख्य द्वार और टॉयलेट, घर के चार corners यानी कि north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट में बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इससे बहुत बड़ा vastu dosh घर में उत्पन्न होता है और घर के लोग हमेशा परेशान नियों से घिरे रहते हैं और कभी भी वो अपने जीवन में उनको लगता है कि सुख, शांति, समृद्धि, बहुत बड़ा धन का हानि, इन्हीं उलझनों से जीवन में तंगी बनी रहती है। तो इन दो कंपोनेंट्स का आप ध्यान रखिए। इस विषय से संबंधित आपके कोई प्रश्न कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगले वीडियो में नए टॉपिक और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के साथ आपसे जुड़ूंगा। Thank you, धन्यवाद।
अगर आपको ये जानकारियां उपयोगी लगी तो चैनल को लाइक करें और लाइक आइकन पर प्रेस करें और इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करें।